हर हर महादेव, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ShantiGanga. दोस्तों, हिंदू धर्म में हल्दी का संबंध भगवान विष्णु और गुरु ग्रह से माना गया है। इन दोनों की ही कृपा से जिंदगी में शुभ फल मिलते हैं, भाग्य वृद्धि होती है। यदि भगवान विष्णु और गुरु ग्रह की कृपा ना हो दोस्तों, तो तमाम कोशिश कोशिशों के बाद भी जीवन में सुख समृद्धि नहीं रहती है। इनकी कृपा से कुंडली के कई ग्रह दोष दूर हो जाते हैं और हर क्षेत्र में सफलता पाने की राह आसान हो जाती है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है दोस्तों, और इसका संबंध गुरु ग्रह से भी है। आज हम हल्दी के कुछ ऐसे ही उपाय जानेंगे जिन्हें गुरुवार के दिन करने से या किसी भी दिन करने से आपकी ज़िंदगी में समृद्धि और खुशहाली आ जाएगी। दोस्तों, बहुत छोटे-छोटे से उपाय हैं, पांच महा उपाय हैं। आप इनमें से कोई भी अपनी श्रद्धा अनुसार कर सकते हैं और इनका लाभ ले सकते हैं। क्या करना है दोस्तों, आपको गुरुवार को भगवान विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए और उन्हें हल्दी का तिलक जरूर लगाना चाहिए। जल्दी विवाह कराने और शादीशुदा जिंदगी की मुश्किलें दूर करने का यह सबसे अचूक और अच्छा उपाय है। इसके अलावा दोस्तों, गुरुवार के दिन पूजा करते समय कलाई में या गर्दन पर हल्दी का छोटा सा टीका लगा लेने से कुंडली में गुरु ग्रह मजबूत होते हैं और हर काम में सफलता भी दिलाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगला उपाय आप कर सकते हैं, गुरुवार को नहाने के पानी में चुटकी भर हल्दी डालकर नहाना नौकरी व्यवसाय में लाभ कराता है, साथ ही आय भी बढ़ाता है। इसके अलावा दोस्तों, आप गुरुवार के दिन ही नहीं, प्रतिदिन अपने नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालिए। इसके साथ एक चुटकी आप नमक भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी फिटकरी डाल सकते हैं। इससे आप स्नान कीजिए, थोड़ा सा गंगा जल भी मिला सकते हैं। आप स्नान कीजिए, आप देखेंगे कि आपका जीवन आश्चर्यजनक रूप से बदल गया, आपके जीवन में सकारात्मकता आ जाएगी। दोस्तों, आपके घर में यदि नकारात्मक शक्तियां रहती हैं, घर के लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, मनमुटाव होता है, छोटी-छोटी बातों में टकराव होता है और घर का माहौल अशांत रहता है। इसके लिए दोस्तों, आप एक उपाय मेरे कहने से ज़रूर कीजिए। आपको क्या करना है, अपने घर की बाहरी दीवार और मेन गेट पर ध्यान रखना है आपको घर के बाहर की जो दीवार है वो और मेन गेट, उस पर आपको हल्दी की एक रेखा बना देनी है। और आप देखेंगे कि जैसे ही आप हल्दी की एक रेखा बनाएंगे, हल्दी ले लें आप हाथ में, कटोरी में एक हल्दी ले लें और उसमें उसे लेकर आप उसे थोड़ा गीला कर लें गंगा जल से और अपने घर के मेन गेट और बाहर की दीवार पर एक रेखा बना दें। आप देखेंगे कि आपके घर में नकारात्मक शक्तियों या नकारात्मक ऊर्जा कभी भी प्रवेश नहीं कर पाएगी। आपके घर का माहौल बहुत ही शांत, सुखद रहेगा और आप पाएंगे कि आपके घर में अचानक से खुशियाँ बढ़ गई हैं। दोस्तों, केले के पेड़ पर हल्दी का तिलक लगाकर जल चढ़ाना चाहिए। इससे विवाह संबंधी सभी कष्ट दूर होते हैं, विवाह संबंधी सभी मुश्किलें दूर होती हैं। यदि किसी व्यक्ति का, किसी लड़के या लड़की का विवाह नहीं हो पा रहा है तो वो इस उपाय को कर सकते हैं। केले के पेड़ पर हल्दी का उनको तिलक लगाना है और जल चढ़ाना है। बस इतना छोटा सा आसान है, हर कोई कर सकता है और नियमित रूप से भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि आप गुरुवार के दिन ही इन उपायों को करें, आप प्रतिदिन अपनी डेली रूटीन में, अपनी नियमित दिनचर्या में इन चीज़ों को शामिल कीजिए तो आप देखेंगे आपके जीवन की बहुत सी मुश्किलें हल हो चुकी हैं। दोस्तों, ये थे हमारे हल्दी से जुड़े कुछ आसान और छोटे-छोटे उपाय, इनको आप ज़रूर कीजिए। दोस्तों, मैं आपसे बार-बार कहती हूँ, आपसे मेरी प्रार्थना है कि छोटी-छोटी चीज़ों को हमें अपने अपनी दैनिक जीवन में, दैनिक जो कार्य करते हैं हम उनमें शामिल कर लेना चाहिए। इससे हमारे जीवन में बहुत सकारात्मकता आती है और साथ ही हम खुश रहते हैं, हमारे अंदर आत्मविश्वास बढ़ता है। इस तरह से हम देखेंगे कि हमारे सोचने समझने की जो क्षमता है, जो हमारा तरीका है, वो बदल जाता है और हमारा जीवन में, हमारा जीवन सुखी हो जाता है। और अगर कुछ निगेटिविटी आती भी है तो हम उसे आराम से उससे बाहर निकल जाते हैं। दोस्तों, ज़रूर कीजिए और इसका लाभ लीजिए। और अगर आपको लाभ मिलता है, किसी भी तरह से आपका जीवन सकारात्मक बनता है, तो मुझे अपने विचारों से ज़रूर अवगत कराइए, मुझसे अपने अनुभव साझा कीजिए। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।